तो चलिए आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ नो फायर कंपटीशन के लिए पाँच मिनट में। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, सिर्फ पाँच मिनट में बनने वाली ये रेसिपी जो कि बिल्कुल cham cham वाला टेस्ट देती है, बिना किसी कुकिंग के बनाएंगे। शुरू करते हैं। मैंने लिया है बहुत थोड़ा सा पानी, लगभग आधा कप। आप जितना ये मटेरियल ले रहे हैं उसके अकॉर्डिंग बना सकते हैं। Kewra essence की कुछ बूंदें। देखिए आपके बच्चों के हैं कंपटीशन, तो आप बिल्कुल बेझिझक होके कोई डर के बिना उन्हें ये कंपटीशन वाली रेसिपी दे सकते हैं। थोड़ा सा फूड कलर डाल दिया है मैंने, आप जो मर्ज़ी कलर इस पे डाल सकते हैं। हमने डाला है येलो वाला कलर, तो आपकी चॉइस है आप कौन सा कलर डालना चाहते हैं। मल्टी शेड भी बना सकते हैं, दो तीन कलर्स के रेसिपी में लगेंगे अच्छे। यहाँ मैंने डाली है चीनी, बिल्कुल पाउडर्ड Sugar है, आप दूसरी चीनी भी ले सकते हैं, बट थोड़ा सा घोलने में लगेगा टाइम। ये हमारा सिरप तैयार हो गया है। इधर एक बोल ले ली है मैंने, देखते जाइए एंड तक बने रहिएगा। बिल्कुल क्विक सी रेसिपी है, बहुत ही इंजॉय करेंगे आपके बच्चे ये रेसिपी को। और ये देखिए, ये milk powder के दो चम्मच ले लिए हैं मैंने। बिल्कुल आप समझ रहे होंगे कि मैं क्या बना रही हूँ, अगर नहीं समझ आ रही है तो बने रहिए, मेरी रेसिपी को ज़रूर एंड तक देखिएगा। ये ली है मलाई, मलाई के दो चम्मच लिए हैं। थोड़ी सी Sugar डाल रही हूँ, आपकी मर्ज़ी है आप चीनी डालना पसंद करते हैं या नहीं करते हैं। आप चाहें तो थोड़ी सी रोज़ एसेंस या रोज़ वाटर की बूंदें इसमें भी ऐड कर सकते हैं, जो कि करेगा आपके फ्लेवर को बिल्कुल एनहेंस। तो अच्छे से एक अच्छा गाढ़ा सा मिक्सचर मैंने बना लिया है, आप देख रहे हो बिल्कुल मावा की तरह लग रहा है। अब मैंने ली है ब्रेड, तो असली है हमारा सीक्रेट ये जो मैं रिवील कर रही हूँ। इसको ग्लास की हेल्प से राउंड शेप में काट लेते हैं, यानी इसके किनारे कर लेते हैं अलग। तो सारे ब्रेड्स को मैं इसी तरह से काट लूँगी। ये देखिए राउंड राउंड शेप बहुत सुंदर सुंदर वाली निकाल लीजिए, आप किसी कटोरी की हेल्प से भी निकाल सकते हो। तो मैंने लिए हैं यहाँ पे चार ब्रेड, यानी मैं दो का बना रही हूँ। ये दो हम बनाएंगे, जो cham cham हैं दो बनाएंगे। तो आप देखते जाइए, बिल्कुल बच्चों के लिए भी इजी है, कोई चाकू नहीं है, कुछ नाइफ़ हमने यूज़ नहीं करा है, बच्चे बहुत इजीली ये चीज़ें बना सकते हैं। तो ये देखिए लिए हमने पेयरिंग में कर लिया इसको। अब मैंने जो क्रीम बनाई थी ना, यानी मावा टाइप कुछ बनाया था, इसमें आप dry fruits भी बहुत सारे ऐड कर सकते हो या टूटी फ्रूटी ऐड कर सकते हो, कुछ भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो इसको अच्छे से मैं मिक्स कर दूँगी, सभी पे लगा दूँगी।
तो इतने में आप, मैं ये लगा रही हूँ, तो आप मेरे चैनल को अगर नहीं करा है सब्सक्राइब तो कर दीजिए, और अगर इस वीडियो को लाइक शेयर नहीं करा है वो भी कर दीजिए, और एक कमेंट तो प्लीज़ कर दीजिएगा। It really मोटि it really motivates me जब आपके कमेंट्स आते हैं। आपको अच्छी नहीं लगी तब भी आप कमेंट करिए, क्यों अच्छी नहीं लगी मुझे रीज़न बताइए, क्या मुझे कुछ और एडिशन करना चाहिए, और आपको मेरी किस टाइप की रेसिपीज़ पसंद हैं, क्योंकि मैं बेकिंग भी डालती हूँ, स्टीमिंग भी डालती हूँ, तो आपको कौन सी रेसिपीज़ ज़्यादा पसंद हैं तो मैं वही अपलोड करूँगी। तो ये देखिए इनको करा जॉइन, ये बिल्कुल हिलेंगे भी नहीं अभी क्योंकि स्टिक हो गए हैं बिल्कुल। अब लास्ट है हमारा स्टेप, हमने लिया है सिर्फ यहाँ पे Sugar सिरप जो कि कलरफुल बनाया है। तो यहाँ पे हम डिप करेंगे इसको दोनों साइड से, फटाफट से करेंगे डिप, और इसको बड़े हाथ, हल्के हाथ से हम स्क्वीज़ कर लेंगे क्योंकि वाटरी सा ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। तो इस तरह से मैं ये दोनों प्लेट में निकाल लूँगी। ये देखिए कितना सुंदर सा हो गया ये, बहुत यमी बनते हैं, कोई खा के बता नहीं सकता कि ये ब्रेड की रेसिपी बनाई हुई है। बहुत ही डिलीशियस टेस्ट देते हैं। देखा जाए तो इसमें एक इनोवेटिव आइडिया है। आप ब्रेड और बटर या फिर मलाई खाते हैं, शुगरी वाला वो बहुत अच्छा लगता है। इधर लास्ट में हमने लिया है नारियल का बुरादा, ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप लगाइए, नहीं तो आप बिल्कुल अवॉइड कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इनको रोल कर दिया बिल्कुल। तो बस ये तैयार है हमारे। अभी हम करेंगे इसकी प्लेटिंग। तो मैंने हल्का सा मैंने यहाँ पे टूटी फ्रूटी ये रखा, मैंने पिस्ता थोड़ा सा, और यहाँ टूटी फ्रूटी लगा लीजिए। आप चाहें तो इसमें कोई भी करौंदा चेरी या फिर dry fruits आप कुछ भी लगा सकते हैं। तो ये लीजिए यमी सा आपका ये एक cham cham है, इंस्टेंट वाली cham cham तैयार है। तो किसी किसी भी कंपटीशन में नंबर वन पर रहने के लिए हो जाइए तैयार इस रेसिपी के साथ। Thank you so much for watching. Stay blessed, stay connected with me. Thank you so much for watching. चाहें तो आप ये क्विक सी रेसिपी कोई भी गेस्ट आ जाएं तो उन्हें बना के खिलाइए। देखिए कितनी क्रीमी है। Thank you for watching.